हाई फ्रेंड्स मैं हूँ पेंदर कुमारपांडे आप देख रहे हैं पंडीत उपेंदर श्वडी क्लासेस में जैसा कि आप लोगो आज हम बात करने वाले हैं यंसी मसीन और आटो मेशन के चिप्टर थर्ड के बारे में जैसा कि आप लोगो नेश्टे क्लासेस मैंने सिकंड शिक्टर के कुछ टॉपिक आपको बात किया था आज का टॉपिक होने वाला है पार्ट प्रोग्रामिंग क्या होता है और पार्ट प्रोग्रामिंग में हम जानेंगे यंसी मसीन यानी यलसी मसीन क्या होता इन सारे टॉपिक के बारे में पूर रूप से डिसकसन करने वाली है पार्ट प्रोग्रामिंग क्या होता है पार्ट प्रोग्रामिंग का पार्ट कौन कौन से होते हैं मुख पार्ट कौन कौन से होते हैं इन सारे टॉपिक के बारे में पूर रूप से इस्टेब बाइस्टेब डिसकसन करने वाले हैं तो ये वीडियो काफी हेल्फल होने वाली है वीडियो लाश्ट तक देखना तब ही आप लोग को समझ में आएगा चली हम बात करें जैसा कि आप स्क्रिन के माद्यम से देख वारे हैं चेटर थर्ड और हमारा टॉपिक होने वाला है जो चेप्टर का नाम है क्या है हमारा पार्ट प्रोग्रामिंग अब पार्ट प्रोग्रामिंग का मतलब क्या होता है अगर हम किसी भी प्रोसेस का किसी मसीनरी के दौरा किसी भी य प्रोसेस करना होता है तो किसी ना किसी प्रकार का एक प्रोग्राम बनाना आती अवसक होता है जिससे हमारा जो भी उसके चल पार्ट होते हैं उनकी साहता से हम आसानी से उसकार को संपन कराते हैं तो ये कहने के मतलब हुआ कि मेकेनिकल इंजिरिंग में सी एल सी मसीन का भी ज जरूर है तो प्रोग्राम से रिलेटेड आप सम चेप्टर 3 में जानेंगे चलिए पहला टॉपिक आता है हमारा यहां पे नुमेरिकल कंट्रोल यानि संख्यात्मक नियंत्रण क्या होता है अब नियंत्रण को साथ फॉम में बोले यल्सी मसीन यानि यल्सी कहा जाता है क्या क्या होता है नुमेरिकल कंट्रोल जी से नाम से जानते हैं चलिए देखते हैं इसको डिफिनिशन के मादिम से देफिनिशन हमारा क्या कहता है कि संख्याओं का नियंत्रण संख्यात्मक नियंत्रण कहलाता है मिन्स कहने के मतलब है अगर हम किसी मसीनों को क्या किया जाए कि किसी संख्या के दौरा उसे नियंत्र किया जाए कहने का मतलब साहता से बन सेव कर लिया जाए और सेव करने के बाद उसमें क्या किया जा एक एंपीटर के जरी उसमें भेजा जाए और भेजने के बाद उसमें जितने चल पार्ट होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए किसका प्योग करते हैं तो निमेरिकल कंट्रोल के जरी उस मसीन को पार्ट होती है उनको सबसे पहले क्या किया जाता प्रोग्राम से होता है इस बटन से आपका ये पार्ट कंट्रोल होगा इस बटन से आपका ये पार्ट कंट्रोल होगा मिन्स कहने का मतलब एक संख्या वाइज के आधारित पर मतलब पांस नंबर का बटन क्या होता है टूल क प्रोसेस हो रहा है इनके द्वारा गर कोई भी किसी मसीनों को कंट्रोल किया जाता है तो हमारा किसके अंतरगत आता है नुमेरिकल कंट्रोल के द्वारा आता है तो किसी मसीनों को नियंतर करने के लिए उसका यूज किया जाता है चलिए बात करें जैसे कि आप लोग को इसका main figure क्या होता, main this क्या होता है सबसे पहले हम क्या करते हैं, program बना लेते हैं program किसके जरी बताता है, तो किसी संख्या के दोरा बनाये जाता है और वहीं पर बात क्या जाए, जब हमारा program complete हो जाता, program को क्या क्या जाता मसीन कन्ट्रोल यूनिट, जो भी उसके part होते हैं, जो भी चल पार्ट होते हैं, जो भी उसमे part होते हैं, उसको क्या क्या orchestrated गाए, कन्ट्रोल किया जाता है. एक unit के बिसपर और वहीं पर बात कहा जा है, आगे processing equipment मतलब जब उसे control क्या जाता है तो control करने के बाद उसे processing किया जाएगा simple क्या है means कहने का मतलब हुआ कि यहां पहेele menarchal control में होता, संख्यात्र में होता क्या थीन पार्ट ऐसे होते है पहलत है में किसी कारखंड का aint का यहास चाहिए तो चाहिए पहले उसका program बना किसी ना किसी टूल के जर्य उस पर आपरेशन किया जाएगा तो टूल को क्या किया जाएगा पांच एमम तक बना ब्यास बनाने के लिए उसको कंट्रोल किया जाएगा और जब हमारा पार्ट कंट्रोल हो जाएगा तब उसके प्रोसेसिंग किया जाएगा तब हमें क्या हो ज कर जाए yeltsi machine के अभियों कौन कौन से होते है means कहने को मतलब है elements of yeltsi machine कितने प्रकार के होते हैं इनके बारे में देखेंगे तो यह मुख रूप से आपके तीन पार्ट होते हैं कौन कौन से होते हैं चलिए हम देखते हैं पहला टापी कमार आता है machine control unit क्या किया जाता है जो इसके चल पार्ट होते हैं सबसे पहले उसको control किया जाता है program के जरीए क्या किया जाएगा control किया जाएगा और control के जरीए क्या किया जाएगा उसका part programming पहले part को क्या किया जाएगा control किया जाएगा और control करने के बाद उसका part programming भी use किया जाएगा next topic की बाद किया जाएगा machine tool यानि जो yansi machine के elements होते हैं मतलब आवियो होते हैं जिनके दोरा हम yansi machine को चलाया जाता चलाने का संभव प्राप्त हो सकता है और किनके माध्वों पर चलाया जाता है तो तीन पार्टों के माध्वन से चलाया जाता है कौन को उसा आता है यानि machine control unit yam si yu जिसे साट फाम में बोलते हैं क्या बोलते हैं yam si yu और next topic की बाद किया जाएगा part program program के जरीए क्या किया जाएगा उस part के जितने part होते हैं उसको set किया जाएगा इतने business पर ये process होना है किसके द्वारा किया जाएगा तो part programming के द्वारा और वही पर next बात किया जाएगा कारखंड पर operation को और किया जाएगा कौन करेगा तो machine tool के जरीए भी operation किया जाएगा तो कहने के मतलब है yansi machine के जो main part होते हैं वो कितने होते हैं इनके बारे में हम देखेंगे तो topic हमारा क्या कहता है कि यहाँ पर definition के मादधन से तो definition हमारा क्या कहता है कि machine control unit यानि क्या होता है CPU जिसे बोलते है machine control unit यानि yamcu machine control क्या क्या जाएगा और unit एक unit के बेस पर control क्या जाएगा किसके जितने जो machine के part होते हैं उनको control क्या जाएगा आगे बात क्या जाए program या machine tool के मद्द एक कड़ी होती है और machine control unit machine tool को निर्देश के अमसार क्यानिवित करता है means कहने का मतलब हुआ कि MCU और एक machine tool और एक program इन तीनों के basis पर क्या किया जाएगा जब हमारा program तयार हो जाएगा पर तयार होने के बाद क्या जाएगा इसको control क्या जाएगा और control किसके जोरा क्या जाएगा एक computer के मादियirst से किया जाइगा और हमारा operation किंके मदरा किया जाएगा तो एक तूल के जोरा तो क्या किया जाएगा एक संख्या dewise यानी कहने के मतलब एक unit एक कड़ी के basis पर किया किया जाएगा उसको निर्देशित क्याundasit और निर्देशित करने के बाद तब में आउटपुट प्राप्त होता है तो वही कहने का मतलब है तो जो यमसीयू के निम निलिखित आभियो होते हैं यानि मेल पार्ट होते हैं वो कौन कोई सो होते हैं चलिए हम देखते हैं यहां पे तो पहला हमारा आता है सबसे पहले क्या करते हैं मयाइंसीयू यानि मशीन-कंट्रोल यूनित क्या को जयता है जो हमारा प्रोग्रम होता है उसको देट करता है देखता है पर्दता कैजा यहां प्रोसेस किया जाता है नेस्ट वेक पर बात क्या जा जा आउट्पूर्ट टैनल तथा एक्टूरेटर के माध्यम से क्या जाता है उसको क्या जाता है कंट्रोल क्या जाता है और कंट्रोल करने के बाद उसके आउट्पूर्ट क्या जाता है next control panel के द्वारा और feedback उपकण के द्वारा means कहने के मतलब हुआ कि जितनी तेजी से हमारा जो भी कारखंड पर work out किया जाएगा MCU के द्वारा machine control unit के द्वारा उन तूलों को control किया जाएगा इसके द्वारा तो feedback उपकण और control panel के द्वारा means कहने के मतलब है कि जितना input हमें प्राप्त होगा उतना output प्राप्त होगा जितना input देंगे उसी के according जिस प्रकार से हम क्या कर जाएगा control panel के दोरह उसे control करने के बाद तब ही तो हमारा output प्राप्त होगा कहने का मतलब हुआ अगर हम किसी मसीन में कोई भी पार्ट बना रहे हैं तो सबसे पहले क्या किया जाएगा उसमें असंबली बना जाएगा असंबली बनाने के बाद तभी तो हमारा आउट्पूर राप्त होगा तो उसी ब्रकार हमारा यंस्यू के जितने भी पार्ट होते हैं यह सारे पार्ट अपने अपने कालर को सौपते हैं तभी हमें जाकर आपना पूर्ड रूप से यानि आउट्ट राप्त होता है निस टॉपिक की बाद क्या जा यंसी प्रोसेस क्या होता है इनके बारे में देखेंगे तो यंसी प्रोसेस हमारा क्या होता है इनके बारे में त होता है चलिए हम देखते हैं पहला पहला आता है प्रक्रम योजन यानि प्रोसेसिंग प्लानिंग क्या होता है जैसे कि कारखंड पर अगर हम कोई भी ऑपरेशन करना होता है तो सबसे पहले क्या किया जाएगा उसको सोच बिचार कर लिया जाएगा किस प्रकार से डिजाइन बनाइजाएगा और वहीं पर फिर आज जाएगा टाइप की तैयारी करना के मतलब है तेंप्रिटर में उसे 71 करना यानि फीड करना मतलब कहने क्छीक नोब सेव करना जिसे बोलते हैं और नेश टॉपिक के बाद क्या जाए तब हमें उत्पादन यानि प्रोडक्शन तो होता है यानि जो यंसी मसीन का प्रोसेस होता है हमारा चार प्रकार के होते हैं कौन को से सबसे पहले क्या किया जाता कारखंड के बारे में अगर हम बनाना होता तो उसके प्रोसेसिंग चलाता है और प्रोसेसिंग बनाने के बाद उसके प्रोग्राम बनाने के बाद उसको क्या किया जाता है एक computer के दोरा उसे save किया जाता है और save करने के बाद उसे machine पर फालू करवा जाता और फालू करवाने के बाद तब है प्रोडक्ट की उत्पादन यानी production प्राप्त होता है I hope guys यहाँ पर आप लोग को LC machine के जो भी पार्ट होते हैं और जो भी definition आप लोग को बताया गया I hope कि आप लोग को पूर्ण रूप से समझ में आया होगा तो बस कैस आज के लिता है वीडियो अच्छे लेगी हो चनल पर नए हो चनल को सस्क्राइब की ज़्यादा ज़्यादा सेर करने को सिसकिजे मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए जाए हिल